नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल SV car portal पे। एंड आज की इस कंपैरिजन वीडियो में हम बात करने वाले हैं मारुति सुजुकी डिजायर जो कि एक कॉम्पैक्ट सेडान है, वहीं मारुति सुजुकी स्विफ्ट जो कि एक हैचबैक है। इन दोनों का ही कंपैरिजन करके देखने वाले हैं कि अगर आपको डिजायर स्विफ्ट से भी सस्ती देखने मिले तो क्या आपको डिजायर लेना चाहिए या फिर पैसे लगाकर स्विफ्ट की तरफ जाना चाहिए। अगर आप स्विफ्ट का VXI variant लेना चाहते हैं तो डिजायर का एक ऐसा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है जो कि आपको स्विफ्ट के VXI variant से भी सस्ता देखने मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही क्लियर करने वाले हैं कि अगर आपके मन में कंफ्यूजन है कि डिज़ायर एंड स्विफ्ट के बीच में सर्विस कॉस्ट का भी अंतर है तो वो भी मैं आपको क्लियर करूंगा। इन दोनों में से ही वैल्यू फॉर मनी चॉइस आपको कौन सी रहने वाली है, कंफर्टेबल दोनों में से ही कौन सी ज़्यादा है, कौन सी आपके स्पेशियस केबिन की डिमांड फुलफिल करेगी, कौन सी ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर क्वालिटी के साथ आती है एंड कौन सी सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है, यानी ओवरऑल आपका पैसा वसूल कौन सी कार करवाने वाली है। मैन्युफैक्चरर और वारंटी की भी बात करेंगे। तो चलिए इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ, तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों ही कार्स की प्राइजेस से। हमने दोनों ही कार्स के सबसे ज़्यादा बिकने वाले and value for money variant लिया है। सबसे पहले बात करें स्विफ्ट की तो हमने इसका VXI variant लिया है जो कि 6.81 लाख रुपीस कॉस्ट करता है एक शोरूम प्राइस दिल्ली में। वहीं डिजायर की बात करें तो इसका हम लोगों ने LXI variant लिया है जो कि 6.23 लाख रुपीस कॉस्ट करता है एक शोरूम प्राइस दिल्ली में। तो अगर आप इनके डिफरेंस की बात करें, यहाँ पर आप लोगों को 58,000 रुपीज़ का डिफरेंस देखने मिलता है। तो क्या आपको 58,000 लगाकर स्विफ्ट के VXI variant की तरफ जाना चाहिए या फिर अपने 58,000 रुपीज़ बचाकर डिजायर का LXI variant लेना चाहिए? तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इंजन स्पेसिफिकेशन की। तो दोनों ही कार्स में यहाँ पर आप लोगों को सेम पेट्रोल इंजन देखने मिलता है जो कि है 1.2 litre 4 cylinder dual jet petrol engine, जहाँ पर आप लोगों को 89 bhp की पावर देखने मिलेगी, 113 Nm का टॉर्क देखने मिलेगा। डिजायर में एंड स्विफ्ट में दोनों में ही आपको सेम ARAI certified mileage देखने मिलता है जो कि है 23.26 किलोमीटर पर लीटर का। दोनों ही कार्स आपको front wheel drive, manual 5 gears and idle start stop के फंक्शन के साथ देखने मिल जाती है। तो चलिए बात कर लेते हैं इंजन परफॉर्मेंस की। बात करें इसके VVT petrol engine के कंपैरिजन में तो यहाँ पर आप लोगों को स्विफ्ट एंड डिजायर में दोनों में ही सेम इंजन देखने मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर स्विफ्ट का परफॉर्मेंस आपको डिजायर से ज़्यादा बेटर देखने मिलेगा। यहाँ क्योंकि डिजायर के कंपैरिजन में लाइट वेट है एंड हैचबैक होने के कारण इसमें एक पावर का एडवांटेज आपको ज़्यादा लगने वाला है। यहाँ इंजन का मिड रेंज काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, 2000 RPM से लेकर 4500 RPM तक काफ़ी अच्छी पावर जनरेट करता है, 4500 तक काफ़ी अच्छा मिड रेंज आपको देखने मिल जाता है। टॉर्क 113 Nm का है, तो आप अगर हिली एरियाज पर पिकअप भी लेना चाहते हैं तो उतनी कोई ज़्यादा समस्या नहीं होने वाली। हाँ, अगर आप 5 सीटर पूरा ऑक्यूपाई करके चलते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को इसका इंजन थोड़ा सा लैग मारते हुए ज़रूर नजर आएगा। बात करें स्विफ्ट की तो ये परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी बेटर है। राइड एंड हैंडलिंग क्वालिटी भी आपको, राइड क्वालिटी आप लोगों को थोड़ी सी बेकार देखने मिलेगी स्विफ्ट में, लेकिन हैंडलिंग आपको काफ़ी अच्छी देखने मिल जाती है डिज़ायर के कंपैरिजन में। तो ओवरऑल स्विफ्ट में आपको पिकअप थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा देखने मिलता है। डिज़ायर की बात करें तो यही इंजन आपको काफ़ी ज़्यादा स्मूथ एंड रिफाइंड देखने मिल जाता है।
गियर शिफ्टिंग दोनों ही कार्स में आपको कोई भी दिक्कत नहीं देने वाली। डिजायर की बात करें तो यह कार काफ़ी ज़्यादा प्लांटेड रहती है, यानी हाईवेज पे भी आप लोगों को काफ़ी अच्छी हाई स्पीड स्टेबिलिटी देखने मिलेगी स्विफ्ट के कंपैरिजन में। वही लो स्पीड्स पर आपको राइड क्वालिटी डिजायर में बेहतर देखने मिल जाती है स्विफ्ट के कंपैरिजन में। वहीं मनूवरेबिलिटी की बात करें और जो चलाने का मज़ा है, प्लांटेड होकर चलती है डिजायर, एकदम चिपक कर चलती है, जो कि स्विफ्ट थोड़ी सी आपको बम्पी लगने वाली है जब हाई स्पीड्स पर अगर आप स्विफ्ट चलाते हैं। तो ओवरऑल हाई स्पीड स्टेबिलिटी और कंफर्ट राइड क्वालिटी आपको डिजायर में देखने मिल जाती है स्विफ्ट के कंपैरिजन में। बाकी आप लोगों को स्विफ्ट में पिकअप थोड़ा सा बेहतर देखने मिल जाता है, वहीं डिजायर में भी आपको ये इंजन निराश नहीं करने वाला है परफॉर्मेंस के मामले में। वहीं अगर मैं बात करता हूँ सर्विस कॉस्ट की, तो आप लोगों को दोनों ही कार्स में सर्विस कॉस्ट सेम देखने मिल जाता है, क्योंकि पार्ट्स का कॉस्ट भी आपको सेम देखने मिलेगा। हालांकि कुछ परसेंट इधर उधर हो सकता है सेगमेंट के हिसाब से, बाकी डिजायर एंड स्विफ्ट का सर्विस कॉस्ट आपको सेम ही लगने वाला है, तो ज़्यादा टेंशन ना लीजिए। आप लोगों को दोनों ही कार्स का सर्विस कॉस्ट सेम देखने मिल जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि किस कार में आपको स्पेस अच्छा देखने मिल जाता है। तो डायमेंशंस आप अपनी स्क्रीन के सामने देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप लोगों को डिजायर में काफ़ी अच्छा स्पेशियस केबिन देखने मिल जाता है स्विफ्ट के कंपैरिजन में। यहाँ पर आप लोगों को हेडरूम की थोड़ी बहुत कमी हो सकती है, 0.8 फीट से ऊपर के बंदे हैं तो डिजायर के रेयर सीट में आपको रूम की जरूर कमी होगी, but knee room and leg room आपको काफ़ी अच्छा देखने मिल जाता है। शोल्डर रूम भी आपको काफ़ी अच्छा देखने मिल जाएगा स्विफ्ट के कंपैरिजन में। यहाँ पर स्विफ्ट की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को स्पेस की तंगी होने वाली है डिजायर के कंपैरिजन में। तो ओवरऑल स्पेशियस केबिन यहाँ पर आप लोगों को डिजायर का देखने मिल जाता है, लेकिन रेयर रो की बात करें तो स्विफ्ट में आपको हेडरूम बेटर देखने मिल जाता है डिजायर के कंपैरिजन में। तो चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कैपेसिटी की। तो बूट कैपेसिटी की बात करें तो 268 लीटर की देखने मिलेगी स्विफ्ट में, वहीं 378 लीटर्स की देखने मिल जाती है डिजायर में। वहीं दोनों ही कार्स में आपको 37 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने मिल जाता है। अगर बात कर लेते हैं टायर साइज की, तो यहाँ पर आप लोगों को 165/80 R14 दोनों ही कार्स में देखने मिल जाता है। एंड दोनों ही कार्स में यहाँ पर वेरिएंट्स के हिसाब से आपको स्टील रिम्स देखने मिलेंगे, स्पेयर व्हील भी आपको स्टील देखने मिल जाता है। स्टैंडर्ड फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को दोनों ही कार्स में ड्यूअल एयरबैग्स देखने मिल जाते हैं। 2 star global NCAP crash test में इन दोनों ने ही स्कोर किए थे। तो मेरी तरफ से तो बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं है कि डिजायर या स्विफ्ट में से आप कुछ भी लीजिए, क्योंकि दोनों ही अनसेफ कार्स हैं। Child seat anchor point, seat belt warning के साथ साथ ABS, EBD and brake assist आपको स्टैंडर्ड देखने मिल जाते हैं। Engine immobiliser and child safety lock आपको देखने मिल जाता है दोनों ही कार्स में। वहीं central locking and speed sensing door lock Swift में देखने मिलता है। कंफर्ट एंड कन्वीनियंस के हिसाब से आपको दोनों ही कार्स में मैनुअल एसी देखने मिल जाता है एंड फ्रंट एसी ही देखने मिलता है, रेयर एसी नहीं मिल पाता है। को ड्राइवर साइड आपको vanity mirror, sun visor, cabin boot access, manual adjustable anti glare mirror Swift में देखने मिलता है, डिजायर में नहीं मिल पाता है क्योंकि इसका बेस वेरिएंट है। एंड पार्किंग सेंसर्स आपको रेयर में देखने मिलते हैं दोनों ही कार्स में with tilt steering adjustment and 12 volt का पावर आउटलेट भी आपको दोनों ही कार्स में देखने मिल जाता है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर स्टोरेज स्पेस की, तो यहाँ पर सिर्फ आपको फ्रंट में कप होल्डर्स देखने मिलते हैं दोनों ही कार्स में।
पावर विंडोज की बात करें तो फ्रंट एंड रियर दोनों में ही देखने मिल जाती है। One touch up and down आपको ड्राइवर साइड स्विफ्ट में देखने मिलेगी, जो कि डिजायर में नहीं मिल पाती है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM आपको स्विफ्ट में देखने मिलेंगे, जो कि इंटरनली एडजस्टेबल देखने मिलते हैं डिजायर में। वहीं टर्न इंडिकेटर्स भी आप लोगों को स्विफ्ट में देखने मिलते हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पर लाइटिंग सेटअप की, तो यहाँ पर आप लोगों को दोनों ही कार्स में हेलोजन हेडलाइट्स देखने मिलेगी, वहीं LED tail lights देखने मिल जाती है फ्रंट केबिन लैम्प्स के साथ। वहीं हेडलाइट हाइट एडजस्टर का फंक्शन भी आपको दोनों ही कार्स में देखने मिल जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो दोनों ही कार्स में यहाँ पर आप लोगों को एनालॉग और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने मिलेगा, जो कि तमाम तरीके के फीचर जैसे कि average fuel consumption, trip meter, distance to empty, digital clock, low fuel warning जैसे फीचर डिस्प्ले कर देता है। वहीं टैकोमीटर यहाँ पर आप लोगों को स्विफ्ट में देखने मिलेगा एनालॉग, डिजायर में टैकोमीटर नहीं मिल पाता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो डिजायर के LXI variant होने के कारण इसमें आप लोगों को इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं देखने मिलेगा, VXI से देखने मिलता है। तो यहाँ पर आप लोगों को स्विफ्ट में इंटीग्रेटेड म्यूजिक सिस्टम देखने मिलेगा, जो कि यहाँ पर आप लोगों को 4 स्पीकर्स देखने मिल जाते हैं निपॉन के स्विफ्ट में, जिनकी ऑडियो क्वालिटी आपको एवरेज देखने मिलेगी। एंड आप इस सिस्टम को USB aux Bluetooth के साथ पेयर जरूर कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मैन्युफैक्चरर वारंटी की, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से। तो डिजायर में एंड स्विफ्ट में दोनों में ही आपको 2 साल 40,000 किलोमीटर की वारंटी देखने मिलती है। तो अगर आपका रनिंग ज़्यादा है तो चाहे आप डिजायर लीजिए फिर स्विफ्ट लीजिए, आपको जल्द से जल्द एक्सटेंडेड वारंटी लेनी पड़ेगी अगर आपका रनिंग ज़्यादा है। बात कर लेते हैं दोनों ही कार्स के वेरिएंट के हिसाब से एडिशनल फीचर्स किसमें कितने अच्छे देखने मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको डिजायर में idle start stop and pollen filter देखने मिल जाता है, वहीं स्विफ्ट में rear parcel shelf, headlamp on reminder का फीचर देखने मिल जाता है। तो ये थे कुछ एडिशनल फीचर्स वेरिएंट्स के हिसाब से, जो कि कुछ खास नहीं है। अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की कि which is best and value for money to buy. बात करते हैं स्विफ्ट एंड डिजायर की, तो हमने दोनों ही कार्स के बारे में सारे पॉइंट्स क्लियर करे, जैसे कि सर्विस कॉस्ट, मेंटेनेंस किसका कितना होने वाला है, तो दोनों का ही आपको एक जैसा देखने मिल जाएगा। थोड़ा बहुत कॉस्ट आपको 100-200 ऊपर देखने मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं। पार्ट्स का भी कॉस्ट आपको दोनों ही कार्स में सेम देखने मिल जाता है। बात करें डिजायर की या फिर स्विफ्ट की, तो दोनों में ही आपको फीचर्स का डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी अच्छी तरीके से वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट्स के हिसाब से देखने मिलता है। स्विफ्ट का VXI variant and Swift Dzire का LXI variant लेने का मेरा सिर्फ यह मकसद था कि अगर आप स्विफ्ट के VXI variant की तरफ जा रहे हैं एंड अगर आपको एक better value for money car चाहिए तो आप डिजायर के LXI variant को भी चूज कर सकते हैं। फीचर्स भले ही कम हो, लेकिन प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से आपको एक सेगमेंट ऊपर की कार देखने मिलती है। तो अगर आप स्विफ्ट के VXI variant को प्रेफर करना चाहते हैं एंड अगर आप फीचर से कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं तो एक बिल्कुल आप डिजायर के LXI model की तरफ जाएं, क्योंकि आपको स्विफ्ट के कंपैरिजन में एक सेगमेंट ऊपर की कार भी देखने मिलेगी, जिसकी रीसेल वैल्यू भी आपको स्विफ्ट से बेहतर देखने मिलती है। साथ ही साथ आपको अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन एंड कस्टमाइजेशन करवाने का भी मौका मिलेगा, तो आप बिल्कुल डिजायर की तरफ जा सकते हैं। दोनों की बात करें तो आपको कंफर्टेबल सीट्स हैं वो आपको डिजायर में देखने मिलेगी। राइड क्वालिटी भी आपको कहीं ना कहीं डिजायर की बेटर देखने मिल जाती है स्विफ्ट के कंपेरिजन में। प्लांटेड जो कार रखती है, हाई स्पीड स्टेबिलिटी आपको डिजायर की बेहतर लगने वाली है स्विफ्ट के कंपेरिजन में, तो आप बिल्कुल डिजायर की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है स्विफ्ट के कंपेरिजन में। वहीं स्विफ्ट आपको बम्पी लगने वाली है जब भी आप इसकी हाई स्पीड स्टेबिलिटी की बात करें, हाई स्पीड स्टेबिलिटी आपको कुछ खास नहीं देखने मिलती जब हम Dzire से इसे कंपेयर करते हैं। वहीं अगर बात करते हैं इंजन परफॉर्मेंस की, तो कहीं ना कहीं पिकअप थोड़ा सा बेटर लगता है, बट उतना भी नहीं कि आप Dzire को नेग्लेक्ट कर लें। एंड अगर आप अपनी कार को बाहर से काम नहीं करवाना चाहते, कंपनी फिटेड फीचर्स ही चाहिए, तब आप स्विफ्ट को प्रेफर करें। अगर आपको एक हैचबैक की रिक्वायरमेंट है, पार्किंग स्पेस आपके इधर टाइट है, तो आप बिल्कुल स्विफ्ट की तरफ जा सकते हैं। नहीं तो मेरा सजेशन यही होगा कि आप Dzire के LXI variant की तरफ जाएं तो ज़्यादा बेटर होगा as compare to selecting Swift का LXI variant. तो ये थी वीडियो, अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर देना। कोई भी क्वेरी हो या क्वेश्चन हो तो कमेंट में ज़रूर पूछ लीजिएगा। लाइक कर दे वीडियो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। तो ये थी वीडियो, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए स्टे सेफ, देखते रहिए SV car portal.